जैसा कि हम सबको पता है, भारतीय न्यायपालिका स्वतंत्र और एकीकृत न्यायपालिका है। तो भारतीय न्यायपालिका इस तरीके से है जिस पे सर्वोच्च या शीर्ष शिखर की जब हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय, उससे नीचे अधीनस्थ, उससे नीचे High court यानी राज्यों के उच्च न्यायालय जो वर्तमान में 25 हैं, और उनके नीचे अधीनस्थ न्यायालय और उसके नीचे जिला न्यायालय। इस तरीके से भारतीय न्यायपालिका है। और भारतीय न्यायपालिका के का जो आज हमारा टॉपिक है वो है उच्च न्यायालय। तो उच्च न्यायालय के बारे में हम बात करेंगे। नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। बढ़ते हैं आगे हम कि न्यायपालिका, हमारी न्यायपालिका की बात हमने कर ली, एकीकृत न्यायपालिका, स्वतंत्र न्यायपालिका, सर्वोच्च न्यायपालिका। तो अनुच्छेद 214 कहता है कि भारत में प्रत्येक राज्य के लिए उच्च न्यायालय होगा, लेकिन साथ ही सातवां संविधान संशोधन किया गया 1956 में, और संसद को यह अधिकार दिया गया कि वह दो या अधिक राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए एक उच्च न्यायालय भी गठित कर सकती है, यानी साझा उच्च न्यायालय की बात कही गई है। वर्तमान में 25 उच्च न्यायालय हैं। जब High court की बात करें हम तो 25 High court अभी वर्तमान में हैं। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के भाग 6 के अध्याय 5 में अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 232 तक राज्यों के उच्च न्यायालयों की गठन एवं उनका अधिकार संबंधी प्रावधानों का वर्णन करता है और अनुच्छेद 14 के अनुसार प्रत्येक राज्य को एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था दी गई है। लेकिन अनुच्छेद 231 के अनुसार संसद दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की व्यवस्था कर सकती है। तो ये अनुच्छेद की जब हम बात करें तो अनुच्छेद 231 में संविधान संशोधन करके शामिल कर दिया कि संसद दो या दो से अधिक राज्यों के लिए ही एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था भी कर सकती है। बढ़ते हैं आगे। उच्च न्यायालयों का गठन संविधान के अनुच्छेद 216 में उच्च न्यायालयों के गठन का उल्लेख किया गया है और इसमें कहा गया है कि प्रत्येक उच्च न्यायालय का एक मुख्य न्यायाधीश होगा और अन्य न्यायाधीशों से मिलकर बनेगा, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति समय समय पर करेंगे। यानी उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राजस्थान की बात करें तो वर्तमान में राजस्थान में 50 न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई है, प्रावधान किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय की तरह उच्च न्यायालयों की स्थिति में अन्य न्यायाधीशों की संख्या संविधान द्वारा निश्चित की गई।
सिक्किम में सबसे कम न्यायाधीश हैं और उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक न्यायाधीश हैं। राष्ट्रपति को संविधान के अनुच्छेद 223 के तहत एक कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश तथा अनुच्छेद 224 के अंतर्गत अतिरिक्त न्यायाधीशों की नियुक्ति का अधिकार दिया गया है। न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है? तो ये संविधान के अनुच्छेद 217 इसके लिए उल्लेख करता है कि उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा होगी। तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश और उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श से ये नियुक्ति की जाती है। तो नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, लेकिन सिफारिश उस राज्य के जो न्यायाधीश हैं, मुख्य न्यायाधीश हैं, उनकी सिफारिश ली जाती है और राज्य का जो राज्यपाल है उनकी सिफारिश ली जाती है। उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति में राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा उस राज्य के राज्यपाल से परामर्श लेते हैं। योग्यता संबंधी प्रावधान देखते हैं, जो कि अनुच्छेद 217 दो में उल्लेख किया गया है कि क्या इनकी योग्यताएँ हो सकती हैं न्यायाधीशों की। वह भारत का नागरिक हो, दस वर्ष तक कोई अधीनस्थ न्यायालय में न्यायाधीश रहे हों, या कहें कि किसी भी उच्च न्यायालय में लगातार दस वर्ष तक वकालत की हो, या राष्ट्रपति की दृष्टि में वो पारंगत अधिवक्ता हो, तो भी वह न्याय उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बन सकते हैं। न्यायाधीश बनने के लिए कोई न्यूनतम आयु सीमा है वो निश्चित नहीं की गई संविधान में। इसके लिए बासठ वर्ष पूरी होनी जरूरी है और सर्वोच्च न्यायालय में पैंसठ वर्ष की है। तो इनकी शपथ का देख लेते हैं, अनुच्छेद 219 में उल्लेख है। इन्हें शपथ रा, राज्यपाल द्वारा दी जा दिलवाई जाती है और राज्यपाल अपने द्वारा किसी व्यक्ति को भी नियुक्त कर सकते तो उनके समक्ष इनको शपथ लेनी पड़ती है। कार्यकाल, इनके कार्यकाल के लिए कुछ प्रावधान हैं वो देख लेते हैं। वह बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रहते हैं और राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र दे सकते हैं और राष्ट्रपति या कहें कि संसद की सिफारिश हो जाए तो राष्ट्रपति उन्हें पद से हटा दें या सर्वोच्च न्यायालय के में नियुक्त होने पर अन्य उच्च न्यायालय में स्थानांतरण होने पर या वह वर्तमान न्यायालय में अपना पद छोड़ दें तो भी उनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। त्याग पत्र किसको देंगे? मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देते हैं। स्थानांतरण कौन कर सकता है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में राष्ट्रपति द्वारा स्थानांतरण किया जाता है और वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से। वेतन एवं भत्ते अनुच्छेद 221 के अनुसार ये इनके वेतन और भत्ते हैं। उच्च न्यायालय की शक्तियाँ देख लेते हैं तो उच्च न्यायालय की शक्तियाँ प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार और रिट संबंधी क्षेत्राधिकार और अभिलेख न्यायालय संबंधी क्षेत्राधिकार, अभिलेख न्यायालय, न्यायिक समीक्षा की शक्ति, अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण संबंधी इनका क्षेत्राधिकार और पर्यवेक्षण संबंधी क्षेत्राधिकार महत्वपूर्ण। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में इनका मूल अधिकार के प्रवर्तन संबंधी मामले आते हैं और अधीनस्थ न्यायालय में उपस्थित कोई ऐसा विषय भी हो सकता है जो संविधान की व्याख्या या उनके प्रश्न से संबंधित हो। संसद, राज्यों और विधानमंडल सदस्यों के निर्वाचन संबंधी विवाद भी उच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आते हैं। राजस्व संग्रहण और अन्य राजस्व मामले भी प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में, विवाह, तलाक, वसीयत, कंपनी कानून आदि मामले, न्यायिक अवमानना संबंधी मामले भी प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आएंगे। अधिक धनराशि वाले मामले भी इसी में आएंगे। अपीलीय क्षेत्राधिकार के अंतर्गत उच्च न्यायालय मूलतः अपीलीय न्यायालय है जो अधीनस्थ न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध अपील सुनता है और ये सिविल और आपराधिक दोनों मामलों में अपील सुन सकता है। सिविल मामले संबंधी जो अपील है वो निर्धारित सीमा से अधिक राशि वाले मामले होंगे, उनमें अधीनस्थ न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है, चाहे वह मामला कानून से संबंधित हो या कोई तथ्य से संबंधित। ऐसे मामले जिसमें विधि का कोई भी प्रश्न हो, संबंधित जिला एवं अधीनस्थ न्यायालय में निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। जब मामले आपराधिक हों तो आपराधिक मामलों में अपील सात साल से अधिक सजा वाले मामलों में सत्र न्यायालय में, अतिरिक्त सत्र न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। मृत्युदंड संबंधी मामलों की पुष्टि उच्च न्यायालय द्वारा किया जाना आवश्यक है, चाहे पीड़ित ने अपील किया हो या नहीं की। न्यायाधीश या रिट संबंधी क्षेत्राधिकार संविधान का अनुच्छेद 226 रिट संबंधी प्रावधान करता है। अनुच्छेद 226 महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन और उनके रिट संबंधी जो पांच प्रकार की रिट हैं, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेक्षण, अधिकार परीक्षा, इन सब रिट की सुनवाई उच्च न्यायालय में अनुच्छेद 226 के तहत की जा सकती है। और जब हम सर्वोच्च न्यायालय की बात करें तो अनुच्छेद 32 में ऐसा प्रावधान है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। उच्च न्यायालयों के लिए अभिलेख न्यायालय की जो व्यवस्था की गई है वो अनुच्छेद 215 में है। अभिलेख न्यायालय मतलब अवमानना संबंधी मामले जिनमें दंड देने की शक्ति उच्च न्यायालय को दी गई है, वो है अनुच्छेद 15 में। 215 में अनुच्छेद 215 कहता है कि अगर सर्वोच्च न्यायालय की भांति उच्च न्यायालयों की बात का उल्लंघन किया जाए, उनके प्रावधानों का उल्लंघन किया जाए, तो उन्हें दंड देने की शक्ति दी गई है।
न्यायिक समीक्षा संबंधी शक्ति, न्यायपालिका की न्यायिक पुनरावलोकन की जो शक्ति होती है वो सर्वोच्च न्यायालय को जहां अनुच्छेद तेरह में दी गई है, वहीं उच्च न्यायालयों को ये शक्ति अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में दी गई है। अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण की शक्ति, अब उच्च न्यायालय अपने अधीनस्थ न्यायालय जो भी जिला न्यायालय हैं और उनके नीचे के न्यायालय हैं उन पर नियंत्रण की एक व्यापक शक्ति उच्च न्यायालय को दी गई है। जिस प्रकार सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी हैं, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है कि उच्च न्यायालय सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून है भारत के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी हैं और उसी प्रकार उच्च न्यायालय के जो कानून हैं वो उसके अधीनस्थ न्यायालयों पर बाध्यकारी हैं। पर्यवेक्षण संबंधी यानी उच्च न्यायालय अपने से अधीनस्थ जो भी न्यायालय हैं उनका पर्यवेक्षण कर सकता है। ये उच्च न्यायालय की असाधारण शक्ति है, किंतु असीमित शक्ति नहीं है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि उच्च न्यायालय की असाधारण शक्ति है, असीमित शक्ति नहीं है। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो न्यायाधीशों को हटाया किस तरीके से जाता है, तो हटाने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है, तो न्यायाधीशों को हटाने के लिए वही प्रक्रिया अपनाई जाती है जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने के लिए अपनाई जाती है। इन्हें केवल दो आधारों पर हटाया जा सकता है, वो आधार हैं या तो वो असमर्थ हो या उन पे साबित कदाचार हो, तभी न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है। उच्च न्यायालय संबंधी महत्वपूर्ण अनुच्छेद अब हम देख लेते हैं। तो अनुच्छेद दो सौ चौदह कहता है कि उच्च न्यायालय राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। अनुच्छेद दो सौ चौदह। अनुच्छेद दो सौ पंद्रह कहता है कि अभिलेख न्यायालय की शक्ति इनको प्राप्त होगी। अनुच्छेद दो सौ सोलह कहता है कि उच्च न्यायालयों का गठन किस तरीके से किया जाएगा। अनुच्छेद दो सौ सत्रह कहता है कि उच्च न्यायालयों की नियुक्ति और पद संबंधी शर्तें क्या होंगी। अनुच्छेद दो सौ उन्नीस शपथ संबंधी प्रावधान करता है। उच्च न्यायालयों की स्वतंत्रता संबंधी क्या प्रावधान है। अब हम देख लेते हैं कि न्यायपालिका स्वतंत्र रूप से कार्य करे तो इसके लिए कौन से प्रावधान किए गए हैं। तो न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है उसकी विधि इस तरीके से अपनाई गई है कि वो स्वतंत्र रूप से कार्य कर सकें। कार्यकाल की उनको सुरक्षा दी गई है, उनकी निश्चित सेवा शर्तें हैं, वेतन भत्ते आदि संचित निधि पे भारित हैं। न्यायाधीशों के कार्यों पे संसद या राज्य विधानमंडल में चर्चा नहीं की जा सकती। न्यायिक अवमानना संबंधी दंड की शक्ति उच्च न्यायालय को दी गई है।
और अपने कर्मचारियों की नियुक्ति की शक्ति, उनके न्यायिक क्षेत्र में कटौती नहीं की जा सकती। कार्यपालिका से इनको पृथक रखा गया है। जैसे कि सरकार के तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो न्यायपालिका को कार्यपालिका और व्यवस्थापिका से अलग रखा गया है, स्वतंत्रता प्रदान की गई है। संविधान, अब अधीनस्थ न्यायालयों की बात करेंगे हम। उच्च न्यायालय के अधीन जो अधीनस्थ न्यायालय हैं वो संविधान के भाग छः और अनुच्छेद है 233 से दो सौ सैंतीस तक अधीनस्थ न्यायालयों की बात की गई है। तो अधीनस्थ न्यायालयों में इनके गठन और कार्यपालिका संबंधी जो भी शक्तियां हैं वो संविधान का भाग छः और अनुच्छेद 233 से दो सौ सैंतीस के बीच। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति अनुच्छेद 233 में की गई है। जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति पद स्थापन एवं पदोन्नति राज्यपाल द्वारा की जाती है। ये नोट करने वाला पॉइंट है कि यहाँ राज्यपाल करेगा नियुक्ति। योग्यता, योग्यता देख लेते हैं कि इनकी योग्यता क्या हो। केंद्र और राज्य सरकार की सेवा में कार्यरत ना हो और कम से कम सात वर्ष का इनको अधिवक्ता का अनुभव हो। इनकी नियुक्ति की सिफारिश उच्च न्यायालय द्वारा की गई हो। अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति अनुच्छेद दो सौ चौंतीस के तहत की जाती है। राज्यपाल जिला न्यायाधीश के अलावा अन्य जो भी न्यायिक सेवा के पदों पे हैं उनकी नियुक्तियां करते हैं और इसके संबंध में निम्नलिखित परामर्श आवश्यक है। राज्य लोक लोक सेवा आयोग जो कि आरपीएससी है उसकी सिफारिश ली जाती है और संबंधित उच्च न्यायालय की सिफारिश होने पे राज्यपाल इनकी नियुक्ति करते हैं। अधीनस्थ न्यायालयों पे नियंत्रण संबंधी जो अनुच्छेद है वो अनुच्छेद है 235 अधीनस्थ न्यायालयों पे नियंत्रण के लिए। उच्च न्यायालयों को जिला न्यायालयों और अन्य न्यायालयों में न्यायिक सेवा से संबंधित व्यक्ति की पदस्थापन, पदोन्नति और अन्य मामलों पे नियंत्रण का अधिकार होता है। संरचना एवं अधिकार इसका थोड़ा सा हम डायग्राम के माध्यम से देखते हैं कि किस तरीके से है। तो उच्च न्यायालय जिला और सत्र न्यायाधीश का न्यायालय जो कि दीवानी न्यायालय और फौजदारी न्यायालय दो भागों में बांटा गया है। तो दीवानी न्यायालय अधीनस्थ न्यायाधीश का न्यायालय और मुंसिफ अदालत। दीवानी न्यायालय के नीचे अधीनस्थ न्यायाधीश का न्यायालय, फिर मुंसिफ अदालत। और जब हम फौजदारी पक्ष की बात करते हैं तो फौजदारी पक्ष में मुख्य न्यायिक जो दंडाधिकारी है उसका न्यायालय और उससे नीचे न्यायिक दंडाधिकारी का न्यायालय। जिला और सत्र न्यायाधीश वह जिले का सबसे बड़ा न्यायिक अधिकारी होता है। जब वह सिविल मामलों की सुनवाई करता है तो जिला न्यायाधीश कहलाता है और जब वह फौजदारी मामलों की सुनवाई करता है तो वह सत्र न्यायाधीश कहलाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर।
जब वह जिला न्यायालय के नीचे कार्य करता है तथा केवल दीवानी मामलों को सुनता है। मुख्य न्यायाधि न्यायिक जो दंडाधिकारी होता है ये केवल फौजदारी मामलों की सुनवाई करता है और सात वर्ष तक के कारावास की सजा दे सकता है। ये भी जिला न्यायालय के नीचे स्तर पर कार्य करता है। मुंसिफ अदालत जिले का सबसे नीचे का स्तर न्यायालय का जो होता है वह सिविल मामलों की सुनवाई करता है और ये न्यायिक दंडाधिकारी का न्यायालय होता है। मुंसिफ अदालत ये केवल फौजदारी मामलों की सुनवाई करने वाला जिले का सबसे निचला न्यायालय होता है। तो कई बार ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि सब जिले का सबसे निचला न्यायालय ये तीन वर्ष तक के कारावास की सज़ा दे सकता है। अब लोक अदालत की भी व्यवस्था की गई है। लोक अदालत एक ऐसा मंच है जहां निम्नलिखित मामले सुने जाते हैं और ये मामले जो न्यायालय में लंबित होते हैं, ये मामले जो अभी तक न्यायालय के समक्ष लाए नहीं गए, दो प्रकार के होते हैं, या तो वो लंबित हों या न्यायालय के समक्ष लाए नहीं गए हों। तो लोक अदालत की ये कॉन्सेप्ट है, अवधारणा है, सबसे पहले गुजरात में उन्नीस सौ बयासी में लागू की गई थी और लोक अदालतें गांधीवादी दर्शन पर आधारित हैं कि लोग जनता की समस्या को सुलझाया जाए, जो विवादों का वैकल्पिक समाधान सुझाती है। यहाँ विवादों का समाधान निम्नलिखित तरीके से किया जाता है, या तो बातचीत द्वारा करें, या मध्यस्थता करके करें, या कोई सुलह समझौता कर लें, या सहज बुद्धि का उपयोग करके कर लें, समस्याओं के प्रति मानवीय दृष्टिकोण अपना लें। इन सब तरीकों से इसे सुलझाया जा सकता है। जन अदालतें, लोक अदालतों को ही जन अदालत भी कहते हैं। ये जनता की अदालत है क्योंकि यहाँ आम जन को अनौपचारिक तरीके से, कानूनी औपचारिकता कम होती है यहाँ, तो औपचारिक तरीके अनौपचारिक तरीके से सस्ता और त्वरित न्याय उपलब्ध कराना इनका मकसद है। इनके कॉन्सेप्ट ये है कि जनता को सुलभ, सस्ता और अनौपचारिक तरीके से, कोई औपचारिकता ना हो जिसमें, उस तरीके की न्याय उपलब्ध हो जाए। वैधानिक स्थिति, वैधानिक सेवाएं प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के द्वारा लोक अदालतों को कानूनी दर्जा दिया गया है। लोक अदालतों को वही शक्तियां प्राप्त हैं जो सिविल कोर्ट को कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के तहत प्राप्त होती हैं। लोक अदालतों द्वारा किया गया फैसला अंतिम तथा सभी पक्षों पर बाध्यकारी होता है। ये बड़ी अच्छी बात है इसकी। और उन्नीस सौ सत्तासी के अधिनियम द्वारा उनको इनको ये शक्ति दी गई है। लाभ देख लेते हैं इसमें। लाभ इसमें आम जन को फायदा है। एक गरीब जन, गरीब जो इंसान है जो महंगी न्यायिक प्रक्रिया से नहीं गुजर सकता, उसके लिए इसमें बहुत लाभ है। इसमें किसी प्रकार की अदालती फीस नहीं लगती। यदि न्यायालय में फीस का भुगतान नहीं किया गया है किंतु मामले का निपटान लोक अदालत द्वारा किया गया तो न्यायालय द्वारा जमा फीस को लौटा दिया जाता है। सभी पक्ष अपने वकीलों के माध्यम से न्यायाधीश से सीधे संवाद कर सकते हैं। इस प्रकार लोक अदालतें कम समय, कम लागत और तकनीकी जटिलताओं के बिना न्याय प्रदान करने में सहायक है। परिवार के न्याय, परिवार न्याय का जो कॉन्सेप्ट है ये उन्नीस सौ चौरासी में लाया गया।
उद्देश्य देख लेते हैं। एक ऐसे विशेषीकृत न्यायालय का सर्जन तो केवल पारिवारिक मामलों में ही देखेगा। विवाह एवं परिवार संबंधी मामलों को मध्यस्थता द्वारा सुलझाने या त्वरित गति से सुलझाया जा सकता है। परिवार न्यायालय की स्थापना राज्य सरकार द्वारा उच्च न्यायालय की सहमति से की जाती है और एक लाख से अधिक जनसंख्या वाला अगर कोई नगर है तो वहाँ पर परिवार न्यायालय अनिवार्य हो जाता है। अपील कहाँ करें इसकी? तो परिवार न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध केवल संबंधित उच्च न्यायालय में ही अपील की जा सकती है, कहीं और नहीं की जा सकती। और ये ग्राम न्यायालय, तो ग्राम न्यायालय का कॉन्सेप्ट 2008 में आया और ग्राम न्यायालय का कॉन्सेप्ट इसमें विधि आयोग की अनुशंसाओं पर आधारित जो अपनी 114वीं रिपोर्ट थी उसमें दी गई थी। ग्राम अदालतों की जन्मभूमि राजस्थान है और राजस्थान का पहला ग्राम न्यायालय 17 नवंबर 2010 को बस्सी में खोला गया था। तो पहला ग्राम न्यायालय 17 नवंबर 2010 को बस्सी जयपुर में खोला गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ग्राम न्यायालयों का जो उद्देश्य है वो है गरीब और साधनहीन लोगों के दरवाजे तक न्याय सुलभ करा, करा देना, जिससे उन्हें शीघ्र और सस्ता न्याय उपलब्ध हो जाए। विशेषता ग्राम न्यायालय एक चलायमान न्यायालय होगा जो दीवानी और फौजदारी दोनों शक्तियों का उपभोग करेगा। विवादों का समाधान करने में मध्यस्थता, सुलह और प्राकृतिक न्याय सिद्धांतों का प्रयोग किया जाएगा इसमें। और न्यायिक अधिकारी की जो नियुक्ति है वो राज्य सरकार के उच्च न्यायालय की सहमति से करे की जाएगी। ये ग्राम न्यायालय की अध्यक्षता करेगा। संविधान का अनुच्छेद चौदह हम उच्च न्यायालय के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। तो राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना अनुच्छेद 214 के तहत राजस्थान के पहले उच्च न्यायालय का उद्घाटन जयपुर के महाराजा सवाई जय सिंह द्वारा किया गया था। सॉरी, सवाई मान सिंह द्वारा राजस्थान जयपुर के महाराजा सवाई मान सिंह द्वारा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को जोधपुर में किया गया था। और मुख्य न्यायाधीश हैं वो कमलकांत वर्मा हैं। पहले मुख्य न्यायाधीश बने वो कमलकांत वर्मा बने थे और उस समय 11 अन्य न्यायाधीशों को महाराजा मान सिंह ने शपथ दिलवाई थी। संविधान लागू होने के बाद प्रथम मुख्य न्यायाधीश कैलाशनाथ वाचू बने थे। संविधान लागू हो गया उसके बाद से, क्योंकि ये बात उनतीस अगस्त खेल दिवस के दिन उन्नीस सौ उनचास को जोधपुर में मुख्य न्यायाधीश मुख्यालय इसका उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। सवाई मान सिंह द्वारा कमलकांत वर्मा मुख्य न्यायाधीश बनाए गए और जब संविधान लागू हो गया 1950 में, तब प्रथम मुख्य न्यायाधीश बनाए गए थे कैलाशनाथ वाचू। न्यायाधीश श्री कैलाशनाथ वाचू मुख्य न्यायाधीश के पद पर सर्वाधिक लंबी अवधि तक रहने वाले न्यायाधीश रहे हैं उन्नीस सौ इक्यावन से अट्ठावन तक। पी सत्यनारायण राव समिति, पी सत्यनारायण राव समिति और वी विश्वनाथन समिति की सिफारिश पर राजस्थान उच्च न्यायालय की जो बेंच है, जयपुर की बेंच उन्नीस सौ अट्ठावन में समाप्त कर दी गई।
और सन 1977 में पुनः जयपुर बेंच की स्थापना की गई। अब हम जानते हैं कि जोधपुर बेंच के तहत जिला न्यायालय और जयपुर बेंच के तहत जिला न्यायालय कौन से आते हैं, क्योंकि 1977 में पुनः जयपुर बेंच की स्थापना कर दी गई थी। तो जोधपुर बेंच में बालोतरा, बाड़मेर, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, बीकानेर, चित्तौड़गढ़ और चूरू और इधर जयपुर के बेंच के तहत अजमेर, अलवर, बारा, भरतपुर, बूंदी, दौसा, धौलपुर और जोधपुर के चूरू के अलावा डूंगरपुर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालोर, जोधपुर मेट्रो और जोधपुर और इधर बूंदी, दौसा, धौलपुर, जयपुर, जयपुर मेट्रो, झालावाड़, झुंझुनू, ये सब जयपुर बेंच के अंडर में आते हैं। और करौली, कोटा, सवाई माधोपुर, सीकर, टोंक, ये भी जयपुर के अंडर में आते हैं। जोधपुर मेट्रो के अलावा जोधपुर, जोध, नागौर, पाली, प्रतापगढ़, राजसमंद, सिरोही, गंगानगर और उदयपुर, ये सब जोधपुर बेंच जो कि मुख्य बेंच है उच्च न्यायालय के, राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य पीठ है वो जोधपुर है। तो जोधपुर पीठ के अंदर और जयपुर पीठ के अंदर जो कि एक बेंच है उसके तहत कौन से जिले आते हैं वो हमने देख लिए। राजस्थान उच्च न्यायालय में वर्तमान में मुख्य न्यायाधीशों की जो संख्या है, पद हैं, वो 50 स्वीकृत की हुई हैं, 50 पद स्वीकृत हैं। तो इस तरीके के जो कि कंपटीशन के लिए आपके लिए यूजफुल हों, इस तरीके के वीडियो डाले जा चुके हैं और डाले जाते रहेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक्स।